मेरी क्रिस्मस मेरी क्रिस्मस मैं आपके लिए लाया हूँ यॉर मनी में खास कुछ पर्सनल फानांस के खास स्टॉक्स और टिप्स आपको खास एकदम मिलेंगे बढ़िया इंवेस्मेंट वाले डेटफ़न्स सोना, चांडी, डार्मेंट चिसमें भी आपने वेश करना चाहिए नहीं साल में मेरी क्रिस्मस, क्रिस्मस से क्रिस्मस तक और अपने पर्सनल फानांस को बनाएए चमकदार, पोर्टफोलियो बनाएए मज़ेदार और ये आपको बताएंगे, मेरे शो में, ये दो खास लोग, मेरे दो खास नुमाइंदे, कविता और साथ में उनके एक एक एक्सपर्ट, मेरी क्रिस्मस, ये जोली में कविता को देख जाऊंगा तो सैंटा ने तो गिफ्ट के तौर पर हमें ये पिक्ट वे दिये हैं और इसलिए आज हम शो में हर आसिट प्लास, हर गोल के लिए बच्चे बुड़े या ज़वान सभी को बताएंगे उनके मतलब का निवेश और उस निवेश में उनके लिए बेस सलहा सैंटा ने तो दे ही दी है, उनकी फोटी मेरे पास है जिसमें से हम निकालेंगे आपके लिए इन्वेस्मेंट से जुड़े बेस सिक्स क्रिस्मस से क्रिस्मस के लिए नमस्कार मैं हूँ कविता थप्याल और आज के हमारे क्रिस्मस स्पेशल शो में जो रहे है वाइस इन्वेसर के हेमिन जी आपका स्वागत है सीधा शो की शुरुआत करते हैं क्योंकि सेंटा ने अब माहुल तो बना दिया है क्रिस्मस का और आज हम हर आसेट क्लास की बात करेंगे जिसमें सबसे ज्यादा निवेश होता है हर उस इन्वेस्टर के लिए जो निवेश करना चाहता है किस भी तरह का इन्वेस्टर हो चाहे जो खिम ले सकता हो ना ले सकता हो कोई बच्चा हो, कोई जवान हो, मिड एच, या रिटाइड लोगों के लिए भी आज हम financial planning करेंगे, उन्हें बताएंगे, सबसे मशूर और उनके लिए best asset class. शुरुआत करते हैं mutual fund से. मुझे अगर mutual fund में equity के जरिये निवेश करना है, तो options क्या-क्या है? देखें, सबसे पहले तो मैं अग्ता दूँ कि जहां तक mutual fund का सवाल है, मुझे लगता है, अगर हम एक center की बात करें, उनकी portly में जो सबसे बड़ा gift है, investors के लिए mutual fund as an investment option है. Unfortunately, शाद इन्वेस्टर्स ने उसको आँख उठा के उनकी तरफ देखा नहीं. हमारा जो पैसा जो हमने इन्वेस्ट किया है, वो safe होना चाहिए. यह जित्ती भी options है, यहाँ पे पैसा safe है, यहाँ पे returns हमको guaranteed है, लेकिन यह हम यहाँ पे भूल जाते हैं, कि यहाँ पे return बहुत कम है, और जो return आपको मिलते हैं, उस पर हम tax pay करते हैं. तो इससे बहतर option क्या है, उससे बहतर option है, mutual funds. mutual funds क्या करते हैं, आपको एक बहुत सिंपल सा तरीका देते हैं, जहाँ पे आप different asset classes, चाहे वो equity हो, चाहे वो debt हो, या वो gold हो, उनमें आप invest कर सकते हैं, बहुत सारी options हैं हर asset class में. बिना risk लिए? बिना risk लिए, क्यों? उसका कारण क्या है? यह ऐसा क्यों हम बोलता है, कि risk नहीं है उसमें. लेकि mutual fund जो है, diversified investment वहिकर है, वो दो तरह से diversified है. एक तो यह कि अगर आप 5000 पे भी invest करते हैं, किसी fund के अंदर, चाहे वो equity fund हो, चाहे लगाते हैं. जब बात करते हैं, मालीजे, equity market के हम बोलते हैं, जब भी market गिरे, पैसा लगाइए, हम नहीं लगाते हैं, अगर हम खुद से investment कर रहे हो. लेकिन जब आप mutual fund में invest करते हो, तो आपके जैसे 1000 लाकों लोग हैं, जो पैसा लगाते हैं, आप नहीं लगा रहे होंगे, तो शायद को और लगा रहा होगा, तो fund को नीचे के level पे खरीदने का मौका मिलता है. इसलिए कहा जाता है कि mutual fund diversified vehicle है, काफी फाइदे मन्द है, tax efficiency भी बहुत जाद है, क्योंकि एक वो important चीज, जो काफी investor भूल जाते हैं, आप सरभ gross return को देखते हैं, आप सरभ ये देखते हैं कि मुझे कितना return मिला, आप ये भूल जाते हैं कि inflation कितना है, आप ये भूल जाते हैं कि आपने tax कितना पे किया, आपके हाथ में जो मिला वो इन दोनों के बाद जिसको हम real rate of return बोलते हैं वो अगर आपको चाहिए तो आपको mutual fund जैसे market link production है वहाँ पे आपको invest करना हो अगर आप एक्विटी से कतराते हैं डड़ते हैं उतना जोखिम आप नहीं उठा सकते हैं तो mutual fund के जरीए SIP का रास्ता आप अपना सकते हैं सीधा बाजार में निवेश करने के लिए हर महीने एक specific amount एक निर्धारित राशी आपके account से निकल जाएगी और इसके जरीए आप बाजार में पैसे लगा सकते हैं और ध्यान ये रखी कि अगर आप equity mutual fund में निवेश करने का मन बना रहे हैं तो यहाँ पर आपका इरादा थोड़ा लंबा होना चाहिए यानि जो आपका निवेश करने का नजरिया है वो कम से कम 5 साल का तो होना ही चाहिए लहाजा यहाँ पर large cap mutual funds की हम बात करें mid cap mutual funds की बात करें इनका अपना सकते हैं इनके जरीए SIP आपकर सकते हैं तेकि सबसे पहले तो आपका जो नजरिया है equity के लिए वो बदने के जरूरत है काफे सारे investor डरते है equity में invest करने से यह सोचके कि उसमें volatility है आपने बहुत सारे इक्विटी में सब दो चीज़ों की जरूरत है एक तो आपको long term का horizon रखना है जैसे आपने का लंबा नजरिया लेके चलिए दूसरा आप एक systematic तरीके से invest कीजिए अगर आप ये दो चीज़ कर सकते हैं अगर आप थोड़े से comfortable हैं अगर थोड़ा उताच रहाँ देखा आपने लेकिन long term में आपको अच्छा return चाहिए तो आपको equity में जाना है अब इसके बाद equity आपने design करें आप करेंगे क्या equity market में तीन तरह की कंपनियां होती है एक large cap companies होती है mid cap companies और small cap companies ये क्या होती है ये depend करता है उनके market capitalization के उपर यानि अगर हम large cap की बात करें तो वो कंपनियां जो दिगज कंपनियां जिनको बोलता है जो बड़ी-बड़ी कंपनियां established players जो है mid cap उनसे नीचे है small cap उनसे नीचे है फाइदा यहां पर क्या है जब आप शुरुवात करते हैं equity में आपको बता रहे हैं हमारी Santa की ये picks है जो हम आपको स्क्रीन पर भी दिखा रहे हैं तो large cap fund की अगर हम बात करें फिलहाल आप multi cap fund देख सकते हैं जो Santa ने recommend किये हैं लेकिन large cap की बात करें तो ICIC Proofocus, Blue Chip, SBI, Magnum Blue Chip Fund और Mirror Asset India Opportunities Fund ये Santa की recommendation है large cap fund में mid cap की बात करें तो यहाँ पे HDFC, Mid Cap Opportunity Fund DSVR, Small and Mid Cap, L&T Value Fund भी Santa recommend कर रहे हैं और जैसा की समझाया हेमिन जी ने भी के multi cap fund में भी आप निवेश कर सकते हैं तो Villa Sunlight Equity Fund और Kotak Select Focus Fund आपको Santa की तरफ से recommend यहाँ पर किया जा रहा है लेकिन हम आगे बढ़ते हैं equity के जरीए तो आप equity mutual fund में निवेश कर सकते हैं लेकिन debt mutual funds किस तरह के निवेशकों को इसका रास्ता अपनाना चाहिए है यह मिन जी बताएए जैसे हमने दो asset class की बात की equity और debt ऐसा नहीं कि सारा पैसा आपको equity में लगाना वहां से बहतर मिले तो आपको mutual fund की जो debt funds है उनके अंदर जाना चाहिए एक चीज़ का ध्यान रखना है debt fund के अंदर काफी variety है जैसे liquid fund है, ultra short term fund है short term fund है, यह उन investors के लिए जो एक साल तक अलग-अलग समय के लिए invest करना चाहते हैं लेकिन अगर आप माल लिज़े, मुकाबला करना चाहते है bank FD से, यानि आप 3-4 साल के लिए पैसा लगाना चाहते है, तो आप कहा लगाए वहां पे जो medium term जो debt funds होते है वहां पे लगाना चाहिए एक चीज़ का ध्यान रखे, interest rate किदर जा रहा है अगर हम आज की बात करें, interest rate नीचे है bank FDs के return जो है, बहुत कम हो गया है ऐसे में, ऐसी क्या option है जो आपको भेतर return दे सकती है, वो है income fund लेकिन ऐसे में घटी ब्याचतरों में debt funds क्यों सही विकलत है, ये भी समझा, ये क्या relation है जी बिलकुल, देखे, इनकी जो relationship है वो inverse relationship है, यानि ये different direction में जाते है जब interest rate नीचे चले जाते हैं, जो पहले के bond already issued है, वहाँ पे आपको interest ज़्यादा मिल रहा है तो जो भी investor है, वो उन bonds को खरीजना चाहते हैं ना कि नए bonds को, और जो demand of supply है जब एक security के लिए demand ज़्यादा होती है लोग ज़्यादा खरीजना चाहते हैं, उसका भाव बढ़ता है तो जो already investors है debt fund के अंदर उनकी NAB उपर चली जाती है, उनको उसका फाइदा होता है तो जब interest rate नीचे जा रहे हो जब आपको FD में पैसा नहीं लगाना हो तब ये जो bond fund है, debt fund जो है ये काफी भेतर option है लेकिन जैसा मैंने का, चुनाव थोड़ा सा समय देखके उसे साब से कीजिए लेकिन Santa नहीं यहाँ पर आपके लिए चुनाव किया हुआ है और debt funds, कौन से आपको अपने portfolio में शामिल करने चाहिए हम आपको बता रहे है Billas and Life Dynamic Bond Fund Quotup Medium Term Fund और साथी HTFC Medium Term Opportunity Fund आपको Santa recommend कर रहे है debt category में इन्हें अपने portfolio में आप शामिल कर सकते हैं लेकिन जल्दी से balance fund के बारे में भी हमें बता दीजे किस तरह के निवेश को इसमें निवेश करना चाहिए तेकि हमने का equity जो है long term की है debt हमने का short or medium term की है अगर आप ऐसे investor है जो decide नहीं कर पा है कि कितना पैसा equity में लगाऊ कितना पैसा debt में लगाऊ आपके लिए balance fund बहुत अच्छे है balance fund में दोनों का mix रहता है equity और debt का उसमें भी अलग लग variety है अगर आप long term के लिए invest करना चाहते है तो equity oriented balance fund यह वो fund है जहाँ पे equity का exposure कम से कम 65% रहता है उसके उपर 75-70 तक भी जा सकता है यहाँ पे आपको फाइदा क्या है कि आपका dividend मिलता है वो tax free है जो long term capital gain एक साल के बाद वो tax free है लेकिन यहाँ भी आपको उन funds का चुनाव करना है जो funds consistently perform कर रहे है जो आपका risk profile से match कर रहे है यहाँ पर Santa की picks आपको बता देते हैं HDFC Prudence Fund, Kota Balance Fund ICSI Proof Balance Fund तो balance fund category में यह है Santa की recommendation हम आगे बढ़ते है mutual funds का तो हमने यहाँ पर discussion करी लिया है लेकिन small savings scheme जो की traditionally हम सब की काफी favorite रही है यहाँ पर हम risk नहीं उठा सकते और हम एक fixed percentage of interest चाहिए इसलिए हम small savings schemes में निवेश करते हैं लेकिन हम देख रहे हैं पर returns काम है और बहुत ही काम option है इसके अंदर जहां पर return जो है वो tax free होता है जैसे अगर आप बात करें public provident fund यह एक अच्छे option है definitely national savings schemes की बात कर सकते हो यह post office की monthly income scheme है इस तरह की options है वो depend करता आपकी requirement कि आपको regular income चाहिए या आप growth करना चाहते हो लेकिन यह आप suggest कर रहे हैं Santa की suggestions भी है TPF और post office monthly income scheme और साथी सुकन्या समधी योज ना यह Santa की picture अगर आप small savings scheme fund में निवेश कर रहे हैं इन instruments में हम घटी ब्याश्टरों के बावजूद भी निवेश वरकरा रख सकते हैं अगर हमें debt का कोई allocation अपने portfolio में करना है तो देखिए इसका कारण यह है कि post office monthly scheme को छोड़के जो बाकी दोना option जो return है वो tax free है जब आपको tax free return मिलता अगर अगर हमालेजे PPS में आपको 8% भी return मिल रहा है लगे समय के लिए तो definitely बहतर option हो सकती चलिए तो यहाँ पर your money में हम आपको बता रहे है सांटा के निवेश मंत्रा और यहाँ पर हमने दो category में अब तक बात कर ली है mutual fund और small savings scheme पर रुकते एक break के लिए break के बात बताएंगे कि senior citizen के लिए निवेश के मंत्रा कौन से दिये है सांटा ने और साथी सांटा आपके retirement का भी ख्याल यहाँ पर रखना चाहता है क्या कह रहा है सांटा retirement के बारे में बताएंगे आपको इस वेक के बात यहाँ मनी क्रिस्वस प्रेशर में आपका स्वागत है और आज के इस खास शोगे मेरे साथ शामिल हेमन्स उसते की हम आपको बता रहे हैं कि आप कहां पर कर सकते हैं निवेश अपने risk को धियान में रखते हुए अपने goal को धियान में रखते हुए ताइम duration को धियान में रखते हुए साथी Santa आपको क्या recommend कर रहा है इस पर भी हमारा focus है लेकिन चलिए आगे बढ़ते हैं अगली category है senior citizens के निवेश की यहाँ पर मुझे बतागी कौन-कौन से निवेश विकल्प है जहाँ पर बिना risk उठाए senior citizens अपनी पूरी जीवन पर की कमाई को निवेश कर सकते हैं सबसे बड़ा challenge जो है senior citizens के लिए retirement के बाद यह होता है कि आप regular income कैसे generate करें unfortunately बहुत कम option है जहाँ पर आपको regularly और definite तरीके से आपको return मिल सके या तो return काम है या वो tax efficient नहीं है तो उन दोनों का combination करके आपको यहाँ पर invest करना पड़ेगा अगर हम बात करें senior citizens की तो सबसे बेतर option होगी उनके लिए senior citizen स्कीम, saving scheme जिनको आप बोलते है वहाँ पर आपको fix return मिलता है quarterly उसके बाद post office की monthly income scheme की हमने बात की वहाँ पर भी invest किया जा सकता है क्योंकि यह दोनों की दोनों option जैसा मैंने कहा यहाँ पर return guaranteed है लेकि return taxable है और ज्यादा return नहीं है तो कुछ हिस्सा मुझे लगता है mutual fund में जाना चाहिए ताकि आप थोड़ा सा risk लेके अपने overall return को बढ़ा सके income भी ले सके हैं थोड़ा growth भी कर सके क्योंकि यह जो पहली दो option है यहाँ पर सिरफ आपको regular income मिलती है आपको growth का कोई भी यहाँ पर scope नहीं है तो अगर आप चाहते हैं कि आपको return जो है है सोने की जो हर भारते के दिल के काफी करीब है लेकिन यहाँ पर paper gold में निवेश करने के सलाम आपको दे रहे हैं ETF, gold fund या gold bond कौन सा बहतर होगा तेकि तीनों के तीनों के अपने advantages or disadvantages हो सकते हैं क्योंकि जैसा आपने बिल्कुल सही का अगर आपको gold में इनिवेश करना है तो paper gold definitely better option है उसके सामने अगर आप jewelry लेते हैं या gold लेते हैं उसमें बहुत सारे issues है आपके पास purity का issue रहता है उसमें making charges है उसमें बहुत सारे issues है paper gold को रखना बहुत असान है ETF जो है ETF का मतलब है जैसे आप एक share करीते हैं उस हिसाब से आपको लेक्ट account चाहिए जैसे आप share करेते हैं वैसे आप ETF करी सकते हैं एक unit जो है उसका भाव जो है वो एक gram gold के सामने होता है अगर आप DMAT account नहीं रखते हैं अगर आप familiar नहीं है कि stock market में कैसे invest किया जाता है तो आपके लिए option है gold savings fund यह fund of fund है जो जैसे अगर मालेजिए एक fund के saving fund में आप डालते हैं gold savings fund में वो fund जो पैसा वहापे color करते हैं उसी fund के gold ETF में डालते हैं गोल्ड fund जो है वो gold ETF में पैसा लगाते हैं इसलिए उसको fund of fund कहा जाता है तीसरा जो एक option है sovereign gold जो काफी latest है जो मुझे लगता है latest है और काफी बहतर option है गोल्ड के सब सबसे बड़ी problem क्या है इसमें सिरफ appreciation या depreciation होता है जो भी value में होता है यह आपको कोई regular income नहीं देता है यह जो sovereign gold bond की बात कर रहे हैं यहापे धाई पसंद का guaranteed आपको return मिलेगा साथ में gold का जो भी भाव होगा वापे जो capital gain रगत आपको होता है 8 साल के bond होते हैं 5 साल के बाद आप आप से निकल सकते हैं लेकिन उसमें सब एक issue है कि यह समय समय पे available नहीं होता है जब जब खुलेगा तभी होगा लेकिन मुझे जो information नहीं है कि सरकारा सोच रही है कि इसको कैसे पूरे साल तक इसको available किया जाए अगर ऐसा होता है और extractive बनाने की भी जरूरत है तो मुझे रगता है गोल्ड बॉंड जो है काफी अच्छी गोल्ड आपके लिए एक option है लेकिन साथी Reliance Gold Savings Fund और SBI Gold ETF भी यहाँ पे सांटा की तरफ से आपको recommend किया जा रहा है लुकते एक break के लिए लेकिन break के बाद यहाँ पे करेंगे आपके retirement की आप देख रहे हैं Your Money का Christmas Special और आज हम आपको बता रहे हैं सांटा की recommendation आपके निवेश को लेकर आगे बढ़ते हैं और अब बाते हैं आपके retirement पर retirement एक ऐसा goal है जो आप निवेश की शुरुआत जब करते हैं सबसे पहला अलक्ष होता है retirement का जो आपको fix कर देना चाहिए और सांटा के मताबिक कई सारी asset class जहाँ पर आपको निवेश भी करना चाहिए लेकिन retirement के लिए अगर हम देखे traditionally हेमिन जी PPS लोग ज़्यादा prefer करते है तेकर retirement planning जैसे आपने का बहुत important goal है unfortunately बहुत कम लोग ऐसे हैं जो इस पर सही तरीके से ध्यान देते हैं दो तिन issues हैं यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं जो सोचते हैं कि हमारा पैस इंप्लाइस प्रविजेंट फंड में जा रहा है या हमने थोड़ा पैस PPS में लगाया है और जो gratuity मिलेगा लगता हमारा बहुत कुछ हो गया उसमें कुछ लोग ऐसे हैं जिनको लगता है कि यार अभी हमारे पास बहुत समय है 25-30 साल की वर में start करने का कोई मतलब नहीं है तीसरे ऐसे लोग हैं जो invest करते हैं शुरुआ से invest करते हैं लेकिन बहुत conservative तरीके से invest करत या फिर bond में पैसा डाल दिया या फिर सारा पैसा PPF में डाल दिया तो mostly fixed rate पर ही जादा लोगों का रुजहान है अगर हम retirement goal की बात करें रिस कोई उठाना चाता है नहीं है जी क्योंकि लगता है कि important goal है लेकिन हम यह भूल जाते हैं कि जो inflation का जो risk है वो आपकी पैसे की safety से बड़ा risk है तो मैं यह नहीं क्या रहा कि आपको PPF में पैसा नहीं लगाना चाहिए PPF एक definitely अच्छी option है कुछ हिस्सा आपका retirement portfolio का वहाँ पर जाना ही चाहिए अगर आप working class में है तो आपका EPF जा रहा है वहाँ पर वहाँ आपका होगा gratuity आपको मिलेगी उसके अलावा क् आप long term के goal में यह जो goal है इसका target बड़ा होता है equity आपके portfolio में होनी ही चाहिए इसलिए कि आप NPS recommend करेंगे यहाँ पर? NPS definitely एक बहतर option हो सकती है लेकिन एक अच्छी option है मैं यह नहीं कहूंगा कि best option है क्योंकि उसमें थोड़े सी problem यह है कि जो taxation अभी भी maturity के time पे एक तो compulsory ann लगता है flexibility काम है लेकिन investment करने के time पचास अरपे के आपको extra shoot मिलती है तो वहाँ पर ले सकते है और बाकी के लिए जो equity mutual funds है या जो pension funds है उस तरह की option देखें मिक्स करें मैं यह नहीं कहादा कि आप PPF को मत रखें वो रखिए लेकिए ज्यादा हिस्सा जो है डिपेंड करता equity में आप जा सकते हैं और जैसे जैसे आपके उमर बढ़ती है in fact equity का portion जो है कम होता है जबकि मेरा यह मानना है कि 45 साल की उमर तक मैं equity में ज्यादा invest कर सकता हूँ तो clearly यहाँ पर PPS, PPS, NPS और साथ ही mutual fund के जरी अगर आप चाहें तो retirement जैसे लक्षर को plan कर सकते हैं समय पर निवेश करना आपको शुरू करना होगा और इन तमाम asset class में आप अपने आपको consider कर सकते हैं लेकिन अगर आपके पास अच्छा खासा समय है तो आप से हम यही आप जी, ATC के तहट हमें निवेश कहा करना चाहिए, Christmas तो हो गया, फिर New Year Party भी होगी, लेकिन साल की शुरुवात होती जहाँ पर सब सोचते हैं कि अब तो हमें अपनी investments करनी शुरू करनी होगी, 31st March के लिए तयारी शुरू करनी होगी, ऐसे में हम चाहते हैं कि Santa भी इंसा खरी के छुट मिलती है, उसमें से कुछ आपकी commitment ऐसी है, जो आपको invest करना ही है, अगर आपने life insurance policy लिए अपको premium आपको देना ही पड़ेगा, अगर आपने housing loan लिया, जो principal की repayment करते हैं, उसके पर भी छुट मिलता है, वो भी आपकी commitment है, तो पहले तो आप ये देख लिजिए, invest करने से पहले है, सबसे पहले आप ये देखिए, कि आपको invest कितना करना है, कभी-कभी क्या होता है, वो भी planning करते है, लगता है या तो आपने कम invest कर दिया है, तो ज्यादा invest कर दिया, और कभी गलत भी invest कर लेते हैं, कई तरहां कि insurance policy ऐसी खरीद लेते हैं, कि बाद में लगत इसलिए एक बड़ी सला है, यहाँ पर tax saving के लिए है, उसको अपनी overall plan का हिस्सा बनाई है, जैसे आपने बिल्कुल सही का, जब हम उसको overall plan का हिस्सा नहीं बनाते हैं, तो उसको अलग तरीके से देखते हैं, और जहां भी जो सामने आता है, वहाँ पैसा डालते हैं, अगर आप उसको अपना हिस्सा बनाएंगे, तो आप देखेंगे कि एक commitment के बाद जो पैसा बचता है, वो अगर आप depending on आप किस age में है, कितनी income है, क्या इस profile है, ELSS जो होती है, equity living saving scheme जो है mutual fund की, वो एक काफी बेतर option है, उसको definitely मुझे लगता है उस category को देखना चाहिए, ताकि आप long term के लिए भी invest करो, और उसके फाइदे और यह है कि उनका जो lock-in period है, वो तीन साल का है, और जादा तर जो options है, ETC के अंदर, उसके मुकाबले में उनका जो lock-in है, वो काम है, और जो return है, वो पूरी तरह से tax free है, तो यहाँ पर recommendation, Santa कि आपको बता देते हैं, Reliance Tax Saver, Franklin Tax और कोटक Tax Saver, आपको ELSS में ETC के तहट निवेश करने की सलहा, Santa दे रहा है, और यह है, वो तमाम ELSS funds आपर आप निवेश कर सकते हैं, बहुत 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 शुक्रा ही, मंजी आर जिस खास तेशकर्ष ममाई साथ शामिल होने के लिए, तो हमने आपकी Christmas को तो यहाँ पर शांदार बना ही दिया है, हमने आपको तमाम पिक्स दे दी हैं, जो Santa ने recommend किये हैं, और इन में निवेश अकराप करेंगे, तो मुनाफ़ा ग्यारेश बीड है, इसी नोट पर यॉर्मनी और सिन्वी सी आवाद की पूरी तीन की सरब से, आप सभी को Happy Christmas, अमाश्ता है